नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं GTL infra स्टॉक के बारे में। सो गाइस, GTL infra stock में आज फिर से काफ़ी शानदार तेज़ी नज़र आई है और फिलहाल तेज़ी क्लोजिंग भी काफ़ी बढ़िया रही है, क्योंकि दोस्तों इंट्राडे की टॉप प्राइस जो रही है उसी प्राइस पर आज का सेशन क्लोज भी होता हुआ नजर आया है। तो फिलहाल इस तेज़ी के पीछे का रीज़न क्या होने वाला है वो चीज़ भी चर्चा करने वाले हैं और क्वार्टर टू रिजल्ट्स पर क्या अपडेट नज़र आ रही है। तो काफ़ी अच्छी क्लोजिंग आज के सेशन की नज़र आई है, क्योंकि ओपनिंग जो नज़र आई थी वो दो रुपये चौदह पैसे के साथ नज़र आई थी और गिरावट पर अगर हम चर्चा करते हैं तो दो रुपये सात पैसे तक सेशन पे गिरावट हमें नज़र आने वाली है, जो काफ़ी बड़ी गिरावट इस प्राइस पॉइंट पे हम कह सकते हैं, क्योंकि चिल्लर प्राइस इस स्टॉक की अभी के टाइम जो रकम है वो देखने को मिल रही कि अभी दो रुपये के आसपास इस स्टॉक की प्राइस नज़र आ रही है। साथ ही साथ इस स्टॉक पे पिछले पाँच मार्केट सेशन का डेटा अगर रीड करते हैं तो तेरह पॉइंट तैंतीस प्रतिशत के हमें एक अच्छी तेज़ी नज़र आएगी, एक अच्छा रिटर्न नज़र आएगा। पर वहीं लास्ट एक महीने में एवरेज रिकवरी ऑलरेडी हो चुकी है, क्योंकि दोस्तों इस तेज़ी को अगर साइडवेज करते हैं तो हमें कहीं ना कहीं इस स्टॉक पे बड़ी जो गिरावट है वो हमें नज़र आने वाली है, जो तेरह पॉइंट चौबीस प्रतिशत की रहने वाली है। तो ये रिकवरी काफ़ी अच्छे लास्ट एक महीने में हो चुकी है। अभी छः महीने पे जो डेटा देखने को मिल रहा है, एवरेज रिटर्न पॉजिटिव तेज़ी हमें तीस प्रतिशत की नज़र आ रही है। लास्ट वन ईयर में कंपनी का रिटर्न एक सौ दस प्रतिशत से अधिक का नज़र आने वाला है, जो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। पर अभी कंटिन्यूसली इस स्टॉक ने पाँच सालों में जो रिटर्न पे आउट किया है निवेशकों को वो तीन सौ इक्यानवे प्रतिशत तक पे आउट किया है। क्योंकि अभी के टाइम जो दोस्तों आज की मार्केट में तेज़ी का कोई बड़ा रीज़न अभी ठोस देखने को मिला नहीं है, पर कुछ आउटलुक्स जो है वो हमें पॉजिटिव भी नज़र आने वाली है। सबसे मेन चीज़ ये देखने को मिली कि आज के सेशन पर सेलिंग आज भी लगी है। भारतीय बाजारों पर तेज़ी काफ़ी बढ़िया भले देखने को मिली है, पर GTL infra में भी एक अच्छी तेज़ी नजर आई। सबसे पहले आज के काउंटर पर कारोबार की अगर हम चर्चा करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी काउंटर पर कारोबार भी नजर आने वाली है। साढ़े तीन करोड़ से अधिक जो शेयर की जो डिलीवरी है वो निवेशकों ने होल्ड की है नेक्स्ट सेशन के लिए, या लॉन्ग टर्म, मिड टर्म या शॉर्ट टर्म जो भी शेयर होल्डर्स का डिसीजन हो। उसी के साथ साथ अभी बात की जाए दोस्तों प्री ओपन मार्केट की, यानी कि नेक्स्ट सेशन के प्री ओपन मार्केट के लिए, तो नेक्स्ट सेशन के प्री ओपन मार्केट के लिए यहाँ पे जो डेटा निकल के आ रहा है तो उसमें बाइक सेल की क्वांटिटी अगर हम सेल करते हैं तो बाइंग की क्वांटिटी चालीस लाख पाँच हज़ार दो सौ उनसठ की रहने वाली है। तो सेलिंग क्वांटिटी यहाँ पे नज़र आने वाली है सत्ताईस लाख पचपन हज़ार सात सौ बानवे की। तो ये काफ़ी बढ़िया क्वांटिटी यहाँ पे बायर्स की तरफ वापस इंक्रीज हो रही है। ये चीज़ काफ़ी बढ़िया भी नज़र आ रही है और एक अच्छे इन्वेस्टर के लिए दोस्तों ये चीज़ काफ़ी बढ़िया जा सकती है, क्योंकि अभी इस स्टॉक पे उतार चढ़ाव जो देखने को हमें काफ़ी नज़र आए।
कंपनी लगातार कर्ज में दबी हुई है। पर अभी दोस्तों आउटलुक से देखने को मिल रही कि कोई कंपनी को कोई बड़े डील मिलने की उम्मीद है, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं दोस्तों अभी फाइनल दोस्तों कुछ मिली नहीं है, क्योंकि अभी तक यहाँ पे जो डॉक्यूमेंटेशन में अगर हम देखते हैं कंपनी का जो अपडेट अगर देखते हैं तो दोस्तों लास्ट टाइम उनतीस अक्टूबर को दोस्तों जो अपडेट निकल के आई थी वो देखने को मिली थी, उसके बाद अभी तक कोई अपडेट देखने को मिली नहीं है। पर जहाँ तक देखने को मिल रहा है कंपनी का डेटाबेस काफ़ी डाउनफॉल हो चुका है, यानी कि काफ़ी कमज़ोर हो चुका है। सबसे मेन चीज़ ये देखने को मिल रही है कि कंपनी का मार्केट कैप 2830 करोड़ का है, पर अभी कंपनी का कर्ज उनचालीस सौ एक करोड़ का नज़र आ रहा है। ये चीज़ काफ़ी वीक है इस कंपनी के डेटाबेस के लिए। कमजोरियां जो है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा देखने को मिली है और डेटाबेस अगर इसी प्रकार कमज़ोर होता हुआ नज़र आता है तो दोस्तों वो दिन ज़्यादा दूर नहीं जो अब कंपनी डिलिस्ट हो सकती है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहने वाली है। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। अब दोस्तों कंपनी की जो डेटाबेस में अगर हम देखते हैं तो उसके अलावा कुछ टेलीकॉम सेक्टर पर कुछ अपडेट निकल के आ रही है। एयरटेल ने दूरसंचार क्षेत्र के सुधारों में दोस्तों गैर भेदभावपूर्ण छूट के लिए दोस्तों दूरसंचार विभाग पर दबाव डाला है। उस पर दोस्तों क्या मान रहा है इस चीज़ पर अगर हम सबसे पहले क्लियर कर ले तो ये क्लियर दोस्तों यहाँ पे रहने वाला कि वोडाफोन आइडिया की जो वित्तीय चुनौती है, जो फाइनेंशियली जो चुनौती है, उस पर दोस्तों सबसे मेन अपडेट निकल के आ रही है कि वोडाफोन आइडिया ने अपनी मौजूदगी वित्तीय कठिनाइयों से उजागर किया है कि क्योंकि वे अपने स्पेक्ट्रम भुगतान को दोस्तों सुरक्षित करने के लिए बैंक गारंटी की आवश्यकता को समाप्त करने के लिए सरकारी सहायता मांग रहा है। और कंपनी का मानना है कि इस तरह की छूट से बैंक उन्हें अधिक ऋण दे सकेंगे, जिससे कुछ वित्तीय राहत मिल सकती है। और एयरटेल ने अपने पत्र में कहा कि उसने भी स्पेक्ट्रम अधिग्रहण में काफ़ी निवेश किया है, जिसके लिए 2021 से पहले नीलामी प्राप्ति एयर वेव्स के वेव्स के लिए दोस्तों निकट भविष्य में बीजी सबमिशन की आवश्यकता है। पत्र में 2021 से दूरसंचार के अनुसार दोस्तों कहीं ना कहीं सभी जो कंपनियां हैं, टेलीकॉम कंपनियां, जिसका उद्देश्य है किसी विशिष्ट कंपनी का पक्ष लिए बिना सभी दूरसंचार कंपनियां ऑपरेटर्स के साथ सम्मान व्यवहार करने चाहिए। ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी एयरटेल ने कही है, क्योंकि सबसे मेन चीज़ ये टेलीकॉम सेक्टर के लिए, टेलीकॉम विभाग के लिए तो सभी कंपनियां समान होनी चाहिए, पर यहाँ पर भी भेदभाव देखने को मिल रहा है। और यही रीज़न है कि मार्केट में दोस्तों GTL Infra जैसी कंपनियाँ दोस्तों का क्यों नहीं बढ़ रही। और यही रीज़न अगर क्लियर हो जाता है तो कंपनी का जो कर्ज है, आगे चलकर कंपनी को एक अच्छा खासा प्रोजेक्ट मिल जाए तो कंपनी का कर्ज जो है वो तेज़ी से ख़त्म हो जाए। पर यहाँ पे कंपनी का फ्यूचर बिजनेस को लेकर फ्यूचर डेटा के लिए कोई अभी तक कोई प्लानिंग नहीं देखने को मिल रही, कोई अच्छा खासा जो डेटाबेस है वो इंक्रीज हो ही नहीं रहा। साथ ही साथ कंपनी का जो सपोर्ट अभी के टाइम देखते हैं तो कहीं ना कहीं आर एस आई इंडिकेटर पचास पॉइंट तिरपन अंकों पे कारोबार करता हुआ भी नजर आ रहा है, जो काफ़ी बढ़िया इस टाइम रह सकता है। क्योंकि अभी 30 मिनट का चार्ट पैटर्न अगर देखते हैं, लास्ट 30 मिनट में जो एक्चुअल जो डेटा नज़र आता है तो उसमें ये देखने को मिला कि दोस्तों क्लोजिंग के वक्त है, खासकर क्लोजिंग के वक्त यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि कैंडल्स रेड होती हुई नज़र आ रही है।
कैंडल्स रेड होने का मतलब यह है कि क्लोजिंग के वक्त मार्केट में वापस सेलिंग लगी है और 30 मिनट के चार्ट फ्रेम में दोस्तों मार्केट ओवरबोट जोन पे भी कारोबार करता हुआ काफ़ी अच्छा नजर आया है, जो कहीं ना कहीं एक अच्छे निवेशकों के लिए पॉजिटिव डेटाबेस देखने को मिल सकता है। पर यहाँ पे 30 मिनट का ही देखने को मिल रहा है। अगर हम 45 मिनट का देखते हैं, 45 मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी दोस्तों ये क्लियरली नजर आता है कि मार्केट में दोस्तों जो कैंडल्स है वो सेलिंग के लिए वापस इंक्रीज हुई है। यहाँ पे देख सकते हैं कि सेलर्स की जो वॉल्यूम है वापस इंक्रीज होती हुई देखने को नजर आई है। तो डेटाबेस में कहीं ना कहीं एक गिरावट वाली जो चीज़ है वो फिर से नज़र आ सकती है, उतार चढ़ाव जो है हमें फिर से नज़र आ सकते हैं। खासकर अब बात करें कंपनी के मनी कंट्रोल की कुछ रिपोर्ट्स पर, तो मनी कंट्रोल के जो रिपोर्ट्स निकल के आ रही है तो उसमें कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को शेयर कर दूं। प्रमोटर्स की होल्डिंग दोस्तों लास्ट क्वार्टर वन के बाद अभी बनी हुई है, हंड्रेड परसेंट होल्डिंग बनी हुई है। प्रमोटर्स की जो होल्डिंग रहने वाली है सितंबर एसएसपी में दोस्तों कोई बदलाव देखने को मिला नहीं है। म्यूचुअल फंड की जो होल्डिंग थी उसमें भी कोई बदलाव नज़र नहीं आया। म्यूचुअल फंड स्कीम में भी कोई बदलाव देखने को नहीं मिला, क्योंकि जो सितंबर की एसएसपी निकल के आई है उसमें ये डेटा दोस्तों अभी देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ एफ आई की जो इन्वेस्टमेंट है वो घट चुकी है, ये नेगेटिविटी भी यहाँ पे फिर से निकल के आ रही है। और number of F I F I इन्वेस्टरों की संख्या में बढ़ोतरी नजर आई है, जो 25 से बढ़कर 33 हो चुकी है। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टरों की संख्या में दोस्तों जो गिरावट नजर आई है, होल्डिंग में गिरावट नजर आई है, जो बयालीस पॉइंट पैंतीस प्रतिशत से गिरकर सैंतीस पॉइंट बारह प्रतिशत हो चुकी है। तो कमियां कहीं ना कहीं अभी इस स्टॉक पे फिर से बढ़ती हुई नजर आई है, क्योंकि दोस्तों जो लॉन्ग टर्म का जो नज़रिया बना के रखने वाले जो इन्वेस्टर थे उनके लिए कहीं ना कहीं ये समस्या बढ़ती हुई नज़र आ रही है। और जो शॉर्ट टर्म वाले, मिड टर्म वाले थे उनके लिए तो गले का जो फंदा है वो बनता हुआ नज़र आया है। फिलहाल यही चीज़ आप लोग को सजेस्ट करूंगा। फिलहाल बाई सेल के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है और इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ज़रूर ले लेना। एजुकेशन पर्पज़ के लिए जानकारी आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई video को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट मैचिंग video के साथ।